आइए हम वचन पर जाएंगे। भजन संहिता छियासठ का अठारह निकालिए। इस वचन को हम ध्यान से देखेंगे और परमेश्वर के उस अभिषेक को समझेंगे, उस चुनौती को समझेंगे जो हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हम इन चुनौतियों को, इन चेतावनियों को अपने जीवन में नहीं समझेंगे, हम नहीं जांचेंगे, तो हम आशीष नहीं पाएंगे। Praise the Lord, hallelujah. देखिए मैं आपको एक वचन दिखाता हूं। ये जो है भजन संहिता छियासठ का अठारह, उसके बाद पहला कुरिन्थियन ग्यारह का इकतीस निकालिएगा।
यदि मैं मन में अनर्थ की बात सोचता तो
आमीन। यदि मैं मन में अनर्थ की बात सोचता, अधर्म की बात सोचता, अगर मैं मन में, प्रेज the Lord, आगे,
तो प्रभु मेरी न सुनता।
तो प्रभु मेरी ना सुनता। आमीन। हेलो, जबान पे आप गलत बात नहीं ला रहे, वो नहीं कह रहा है, मन में। कभी-कभी हम सोचते हैं कि हमारे मन को किसने देखा है, कौन जानता है, है ना? Praise the Lord. वाकई अगर आप में गलत बातें आपके मन में आ रही हैं तो स्वर्गदूत नहीं देख पाएंगे, नहीं जान पाएंगे आपके मन में क्या है। दुष्ट आत्माएं भी नहीं जान पाएंगी, लेकिन प्रभु जान पाएगा, परमेश्वर जान पाएगा कि आप मन में क्या सोच रहे हैं। Bible के कभी-कभी हमारी प्रार्थना क्यों कम, हमारी पूरी नहीं होती है? आपके बहुत से सवाल होते हैं कि मेरी प्रार्थना पूरी क्यों नहीं हो रही है? हालेलुया। मैं जब प्रार्थना रोज करती हूं तो मेरी प्रार्थना क्यों नहीं पूरी हो रही है? आज मैं आपको इसका आंसर दूंगा। यदि मैं अपने मन में अधर्म की बात सोचता, अधर्म क्या है आपको पता है? यीशु पर विश्वास न करना अधर्म है। यीशु पर संदेह करना अधर्म है। यीशु से उतना प्यार न करना जितना प्यार यीशु ने किया था अधर्म है। हेलो, आप प्यार का मतलब समझते हैं? प्यार देना है, प्यार ना-, नापना नहीं है। अगर आप किसी से प्यार करते हैं और आप नापते हैं, नाप कर आप प्यार करते हैं, तो आप प्यार ही नहीं करते, आपको पता ही नहीं प्यार का मतलब क्या है, आप ढकौसला करते हैं। प्यार का मतलब यीशु ने क्या सिखाया? देना। प्यार का मतलब है कि मैं अपने लिए नहीं जी रहा हूं, मैं आपके लिए जी रहा हूं। This is called love. अगर आप पूरी तरीके से प्रेम नहीं करते हैं तो अधर्म करते हैं। अगर आप अविश्वास करते हैं, अधर्म करते हैं। अगर आप प्रार्थना करते समय संदेह लाते हैं, आप अधर्म कर रहे हैं। वो क्या बोलता है? यदि तू अपने मन में अधर्म संजोएगा, लाएगा भी नहीं, संजोएगा, रख लेगा। तूने अपने मन में अधर्म रखा हुआ है।
ऊपर से अपनी जबान से तू प्यार करता है, अपनी जबान से तू दिखा रहा है कि नहीं नहीं तू बहुत धर्मी है। यीशु मसीह मैं हर रविवार को आता हूं, यीशु मसीह मैं Bible भी पढ़ता हूं, यीशु मसीह मैं प्रार्थना भी करता हूं, लेकिन मेरे तेरे मन में यीशु मसीह अधर्म देख रहा है, क्योंकि तेरे मन में पूरी तरीके से यीशु नहीं है। हेलो, तेरे मन में पूरी तरीके से प्रभु नहीं है। आपको पता है आपका न्याय कैसे होगा? पहला कुरिन्थियन चार का पांच पढ़िए, फर्स्ट कुरिन्थियन फोर फाइव।
इसलिए जब तक प्रभु न आए, समय से पहले किसी बात का न्याय न करो।
ओके, आगे।
वही अंधकार की छिपी बातें ज्योति में दिखाएगा और मनों के अभिप्रायों को प्रकट करेगा।
वो जो है परमेश्वर, वो अंधकार में छिपी हुई बातों को दिखाएगा। हेलो, तो आपका न्याय किस पर, किस बात पर होगा? इसलिए समय से पहले किसी बात का न्याय ना किया करो, वरन जब तक प्रभु ना आए तब तक ठहरे रहो, क्योंकि वो कौन? प्रभु उन बातों को जो अंधकार में छिपी हैं प्रकाश में लाएगा। हालेलुया। यानी कि आपका न्याय किस बात पर होगा? जो अंधकार में आपने बातें छुपा के रखी हैं। आपने बपतिस्मा ले लिया, आप प्रभु में हैं, लेकिन अंधकार में जो आपके मन में बातें छिपी हुई हैं, उन बातों का न्याय परमेश्वर करेगा। कभी-कभी हम चर्च में आते हैं और हम दिखाने के लिए, शोबाजी के लिए हम बहुत धर्मी बन जाते हैं। हम सेवा का भाव भी लाते हैं, हम समझते हैं, हम लोगों को दिखाते हैं, हमें वचन भी है, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, बहुत कुछ बोलते हैं। लेकिन मन में अगर आपकी सेवा दिखावट है तो ये पाप है, तो ये पाप है। परमेश्वर उस सेवा को स्वीकार नहीं करता जिसमें दिखावा है। हालेलुया। वो दिखावट जो अंधकार में छुपा हुआ है। Bible क्या कहती है, वचन क्या कहता है कि वो अंधकार में छुपी हुई बातों को प्रकाश में लाएगा। जब वो आपको अपने न्याय के सिंहासन के सामने खड़ा होगा तो आपको अंधकार में जो आपने बातें सोची हैं उन बातों को सामने लाएगा। जो बातें आपने किसी के सामने नहीं कही, जो अपने मन में ही आप कर रहे हैं, जो अपने मन में संजोई, अपने मन में रख ली, अपने मन से ही आप कर रहे हैं, अपने मन में आप पाप पाल रहे हैं, अपने मन में आप किसी के लिए दोष लगा रहे हैं, अपने मन में ही आप किसी से नफरत कर रहे हैं, अपने मन में ही आप किसी को दोषी ठहरा रहे हैं। परमेश्वर उन बातों को प्रकाश में लाएगा। हालेलुया।
आपने कभी सोचा है? अब जैसे हमारी ये बिल्डिंग है, ये बहुत पुरानी हो गई है, दिखती है, इस पर पेंट नहीं हुआ है, लेकिन एक सामने वाली बिल्डिंग है, पेंटेड है। अगर तूफान आएगा तो कौन सी बिल्डिंग गिरेगी? कौन सी बिल्डिंग गिरेगी? हेलो, जरूरी नहीं कि जिस पे पेंट नहीं हुआ है। अगर तूफान आएगा तो कौन सी जिसका आधार नहीं है, जिस बिल्डिंग की नींव नहीं है, चाहे उसने बहुत अच्छे अच्छे कलर से पेंट किया हो, चाहे आपकी बिल्डिंग बहुत अच्छी तरीके से सुनहरे रंगों से पेंटेड हो, खूब दिख रही है बाहर से, सौ फीट दूरी से दिख रही है, अरे क्या पेंटिंग है यार, क्या बिल्डिंग है। और एक बिल्डिंग जिसमें पेंट ही नहीं हुआ, अगर भूकंप आएगा, भूचाल आएगा, तो कौन सी बिल्डिंग गिरेगी? जिसकी नींव पक्की नहीं होगी। हालेलुया। प्रभु में आपकी नींव पक्की है कि नहीं है? अगर आपकी नींव पक्की है और बाहर से आप शोबाजी नहीं कर रहे हैं, अगर आप बाहर से अपनी चीजों को नहीं दिखा रहे हैं, आप में शोबाजी नहीं है, तो आप ठहरे रहेंगे। Hallelujah, praise the Lord. सात का चौदह पढ़िए, मत्ती सात का चौबीस से अट्ठाईस। देखिए, मैं इस बात को आपको क्यों समझाना चाहता हूं, क्योंकि आज का मसीह जिसमें ढोंग है, आज का जो विश्वासी है वो ढोंग ढोंग का विश्वास करता है, जिसमें ढोंग है, जिसमें सच्चाई नहीं है। इसीलिए आप वचन समझ नहीं रहे हैं, आप वचन के अनुसार चल नहीं रहे हैं, कोई भी काम आप बिना वचन के कर रहे हैं। हालेलुया। पढ़िए सात का चौबीस से अट्ठाईस, मत्ती, Matthew seven twenty four to twenty eight. आगे,
इसीलिए जो कोई मेरी ये बातें सुनकर उन्हें मानता है, वह उस बुद्धिमान मनुष्य के समान ठहरेगा जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया।
हाँ आगे,
और मेंह बरसा और बाढ़ें आई और आंधियाँ चली और उस घर से टकराई, फिर भी वह नहीं गिरा, क्योंकि उसकी नींव चट्टान पर डाली गई थी।
हाँ हाँ जी,
परंतु जो कोई मेरी ये बातें सुनता है और उन पर नहीं चलता, वह उस निर्बुद्धि मनुष्य के समान ठहरेगा जिसने अपना घर बालू पर बनाया।
प्रेज़ द लॉर्ड। दोनों को रेत मिली थी, दोनों को रौ मिला था, दोनों ही पापी थे। प्रेज़ द लॉर्ड। ध्यान दीजिए, एक दोस्त ने अपना घर चट्टान पे बनाया था, तो क्या उसे चट्टान मिली थी? उसे भी रेतीला स्थान ही मिला था, लेकिन उसने अपना मकान बनाने से पहले उस रेतीली जमीन को चट्टान के रूप में बदल दिया।
मैं कहां अपना घर बनाऊंगा? मैं कहीं भी घर बना लूंगा क्या? मेरी कोई भी संगति होगी क्या? मैं किसी से, किसी से भी हाथ मिला लूंगा क्या? मैं एक मसीह हूं। आप कोई भी काम ऐसे नहीं कर सकते। मैं किसी से भी रिश्ता यूं ही बना लूंगा क्या? हेलो, अगर मैं कुछ भी काम ऐसे ही कर लूंगा बिना सोचे, बिना सोचे, इसने कहा उसने कहा और आपके रिश्ते बन गए, तो आपका मकान रेत पर है, चट्टान पर नहीं है। तूफान आएगा, आंधी आएंगी और आपका मकान ढह जाएगा, क्योंकि आपने चट्टान पर नहीं बनाया है, आपने उस रेतीली भूमि को खोदा नहीं है, आपने चट्टान को खोजा नहीं है। हेलो, आप प्रभु के पास कैसे जाएंगे? Bible क्या कहती है? मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो तुम पाओगे, खटखटाओगे तो तुम्हें दरवाजा खोला जाएगा। Praise the Lord. खटखटाओगे तो जाना पड़ेगा आपको। प्रभु आपसे ऐसे मिल जाएगा क्या? प्रभु को आपको खोजना पड़ेगा, और प्रभु को खोजने के लिए आपको अपने आप को सबसे अलग करना पड़ेगा। क्या प्रभु ऐसे मिल सकता है? क्या आप यीशु मसीह को ऐसे ही पालेंगे? नहीं ना। आपको उसको खोजने के लिए बहुत सी चीजों को भूलना पड़ेगा। यीशु को पाने के लिए आपको संसार को, Bible क्या कहती है? अगर तुम्हें मुझे पाना है तो अपना इनकार करना पड़ेगा। वचन क्या कहता है कि तुम्हें अगर मुझे पाना है तो अपना इनकार करना पड़ेगा। यही प्यार है। किसी को पाने के लिए मुझे अपना इनकार करना पड़ेगा। अगर मैं अपना इनकार नहीं करता हूं तो मैं यीशु से प्यार नहीं करता हूं, मैं संसार का हूं, सिर्फ दिखावा कर रहा हूं यीशु से प्यार करने का। नहीं कर सकते आप। तो दोनों भाइयों को एक ही रेतीली जमीन मिली थी, लेकिन एक ने मेहनत नहीं की, चलो रेतीली जमीन है, खड़ा करने के लिए ईंटें भी हैं, चलो खड़ा करके आओ। अरे मसीह जीवन में आप क्या सोचते हैं, तूफान नहीं आएगा, परीक्षाएं नहीं आएंगी? आप समझते हैं कि यीशु मसीह है ना, हम प्रार्थना करेंगे। मेरे भाई, उसने बुद्धि दी है, वचन पे चलो। वचन किसके लिए? ताकि आपको सेव कर सके, आपको सुरक्षा दे सके। अगर आप कोई अपने जीवन को बिना वचन के चला रहे हैं तो आपने रेत पर अपना मकान बनाया है।
यस, अगर आप कोई भी जिंदगी का संबंध वचन के बिना निभा रहे हैं तो आपने रेत पर अपना मकान बनाया है। और एक दिन आंधी आएगी, एक दिन तूफान आएगा और आपका मकान ढह जाएगा। फिर आप किस पर दोष लगाएंगे? आंधी पर, प्रभु पर। अपने ऊपर तब भी दोष नहीं लगाएंगे क्योंकि आपके अंदर वचन नहीं है। आपके अंदर वचन नहीं है, आप अपने आप को तब भी नहीं देखेंगे कि मैं गलत हूं। नो, क्योंकि वचन ही नहीं है ना आपके अंदर। आपके अंदर वो वाचा ही नहीं है, आपके अंदर इशू ही नहीं है। आप तो सिर्फ ढकोसला कर रहे हैं मसीह बनने का, आडंबर निभा रहे हैं मसीह बनने का। कुछ नहीं है आपके अंदर, खोखले हैं आप। जरा सी आंधी आएगी, इमीडिएट ढह जाएंगे। हालेलुया। आंधी का मतलब समझते हैं? मसीह की आंधी क्या होती है समझते हैं कि नहीं समझते? संसार की आंधी नहीं होती है, मसीह की आंधी क्या है? हेलो, आपके जीवन में आंधी कैसे आएगी? एक मसीह के जीवन में आंधी कैसे आएगी? कैसे आएगी? जब मैं बॉलीवुड में था और मैं बॉलीवुड से जब मैं प्रभु ईश्वर के चरणों में आया, मुझे सहारा चैनल से एक नौकरी ऑफर हुई। एक नौकरी ऑफर हुई कि मैं आपको सवा दो लाख रुपया महीना देंगे हम। सहारा चैनल वालों ने मुझे कहा कि सवा दो लाख रुपया महीना देंगे और आप हमारा चैनल में हमारा प्रोग्राम रिटन एंड डायरेक्टेड करिए आप। और डेढ़ साल का प्रोजेक्ट था, तकरीबन डेढ़ करोड़ मिल, मिल सकता था मुझे। मेरी वाइफ खुश थी, लेकिन मैंने कहा नहीं, अगर मैं ये काम करता हूं तो मुझे सात बजे से लेकर रात को बारह बजे तक इस काम में रहना पड़ेगा, तो मैं प्रभु का सुसमाचार कब सुनाऊंगा? मैं Bible कब पढ़ूंगा? मैं प्रार्थना कब पढ़ूंगा? इसका मतलब ये काम प्रभु की ओर से नहीं है। आमीन। तो ये क्या था मेरे लिए? आंधी। ये क्या थी मेरे लिए? आंधी। शैतान उस सवा दो लाख रुपए की आंधी देकर मेरे घर को खत्म करना चाहता था, निकालना चाहता था। Praise the Lord. फिर से मैं बॉलीवुड में जाता, फिर से दारू पीने लगता, खत्म। ये तो आंधी है। मसीह के जीवन में आंधी क्या आती है? यही तो है, संसार का लोभ, संसार का मोह, संसार का पैसा, यही तो आंधी है मसीह जीवन के लिए, जो आपके घर को तबाह कर देती है, खत्म कर देती है, उड़ा देती है। यही है आंधी।
कभी-कभी उन आशीषों को ध्यान दीजिए जो आ रहे हैं आपके सामने। याद रखिए, कभी-कभी उन ब्लेसिंग्स को, वो जो पैसा आ रहा है, जो नौकरी आ रही है, उस पर ध्यान दो, जांचो, मुझे प्रभु से दूर तो नहीं कर रहा ये, ये जो पैसा है, ये नौकरी है, ये धंधा है। आप नहीं जानते हो, बहुत मुश्किल से आपको ये आशीष मिला है। हो सकता है आपके पास तीन साल बाद पहले आया हो, हो सकता है आपके पास चार साल पहले आया हो, दस साल पहले हो सकता है आपको प्रभु मिला हो, लेकिन आपको पता है प्रभु ने आपको आपके मां के जन्म, मां के कोख में चुन लिया था। आपको दस साल पहले हो सकता है परमेश्वर का संदेश समझ में आया हो, लेकिन परमेश्वर ने आपको बहुत पहले चुन लिया है और आपके पीछे आत्माएं लगाई हुई हैं। पहले आदमी ने बताया होगा, आपने माना नहीं होगा, अरे यार ये क्या बोल रहा है यीशु मसीह के बारे में। फिर दूसरा एक आदमी आया होगा, एक दूसरी बहन आई होगी, अरे भैया जानिए आप यीशु मसीह को, यीशु मसीह। फिर भी आपका मन नहीं, अरे क्या है यार, जहां देखो ये आज आ जाते हैं ये लोग, पैसा तो नहीं खाते, ये तो नहीं करते, वो तो नहीं करते। आहिस्ता आहिस्ता कई बार लोग आए होंगे, तब कहीं आपका मन ज्योति आई होगी आपके अंदर कि नहीं यार मैं जानकर तो देखूं। और कई लोगों के बाद एक भाई ने जब आपको सुनाया होगा या एक बहन ने सुनाया होगा, प्रभु के वचन आपको छुआ होगा। तो आपको तो मिला दस साल पहले, दो साल पहले, लेकिन प्रभु कब से काम कर रहा है, कब से वो आपको बुला रहा है, कितने साल पहले से, आप सोच नहीं सकते। 75 इयर्स का जब इब्राहिम था, अध्याय बारह में, तब वो कहता है कि तू परमेश्वर प्रॉमिस करता कि मैं तुझे बच्चा दूंगा। लेकिन इतिहासकार कहते हैं, इतिहास की पुस्तकें अगर आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे जब वो पचास साल का था तब से परमेश्वर उसे बुला रहा है। पच्चीस साल लग गए परमेश्वर को इब्राहिम को बुलाने में। इसलिए आप धन्यवाद दीजिए हर उस भाई का, उस बहन का जिसकी वजह से आपको सुसमाचार मिला। उसके लिए प्रार्थना करिए जिसकी वजह से आप आज यहां बैठे हुए हैं। धन्यवाद दीजिए। Hallelujah, praise the Lord. तो क्या कहता है कि यदि मैं अपने मन में अधर्म को संजोए रखता तो मेरी प्रार्थना नहीं सुनी जाती। अगर आपके मन में अविश्वास है, पूरी तरीके से विश्वास नहीं है, आप अधर्म कर रहे हैं। अगर आपके मन में संदेह है प्रभु के लिए तो आप अधर्म कर रहे हैं। अगर आपके मन में चिंता है तो आप अधर्म कर रहे हैं। अगर आपके मन में निराशा है तो आप अधर्म कर रहे हैं।
मेरा पिता है। Praise the Lord. प्रार्थना करना उसे सिखाया, उसने उसने कहीं नहीं कहा चिंता करो। मरकुस ग्यारह का तैतीस पढ़िए बेटा।
मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतीति करे कि जो कहता हूँ वह हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा।
आमीन। इससे बड़ा उदाहरण आप कुछ नहीं पा सकते। आमीन। जो कोई विश्वास करे और मन में संदेह ना करे कि ये जो है पहाड़ मैं बोलूंगा और वो उठेगा और जाके समुद्र में जा पड़ेगा, प्रतीति करे। आपका काम क्या है? सब प्रतीति करना। आपका काम क्या है? सिर्फ मानना कि मैंने जो कहा है वो होगा। आपका काम क्या है? विश्वास करना। उसमें लिखा हुआ है स्पेसिफिकली, संदेह ना करे। अगर आप संदेह करते हैं तो पाप करते हैं। संदेह ना करिए आप। Praise the Lord. अगर आप संदेह करेंगे तो आपकी प्रार्थना नहीं सुनी जाएगी। Praise the Lord. इसी का अगर पढ़ेंगे याकूब की पत्री पढ़िए बेटे, याकूब की पत्री एक का एक का पांच। यदि तुम में से किसी को बुद्धि की कमी हो तो वो परमेश्वर से मांगे और उसे दे दी जाएगी, क्योंकि वो प्रत्येक को बिना उल्हाना दिए उदारता से देता है। पर विश्वास से मांगे और तनिक भी संदेह ना करे, क्योंकि जो संदेह करता है वो समुद्र की लहर के समान है जो उठती है हवा में और उछलती है। Praise the Lord. आप जो परमेश्वर से मांग रहे हैं, अगर आपके पास बुद्धि नहीं है तो परमेश्वर से मांगिए, परमेश्वर आपको बुद्धि देगा। लेकिन आप कौन सी बुद्धि मानते हैं? संसार में मैं किस तरीके से रहूं, अपने बॉस को मैं कैसे टैकल करूं, परमेश्वर बुद्धि दे मुझे। यस, किस तरीके से मेरी इंक्रीमेंट हो जाए, मुझे बुद्धि दे, मैं क्या करूं। कभी आपने बुद्धि मांगी है कि परमेश्वर मैं तेरे वचनों को समझ सकूं, परमेश्वर मैं तेरे ज्ञान को समझ सकूं, तेरे प्रॉमिसेस को समझ सकूं? मांग कर देखिए। और जिस दिन आपको पर, आप परमेश्वर को समझने लगेंगे ना मेरे भाई, आप कुछ नहीं मांगेंगे। मैं चैलेंज करता हूं, आप कुछ नहीं मांगेंगे। ये नौकरी वोकरी कुछ नहीं मांगेंगे, नौकरियां आपके पीछे आएंगी, पीछे।
तू क्या खाएगा, तू क्या पहनेगा, तू क्या कहाँ रहेगा, इसकी चिंता मत कर, क्योंकि आमीन, उसके राज्य की खोज कर। उसका राज्य क्या है? मन फिराओ, क्योंकि परमेश्वर का राज्य निकट है। Hallelujah, praise the Lord. यीशु मसीह ने पहला प्रचार क्या किया था? मन फिराओ। Praise the Lord. उसने पश्चाताप नहीं किया था। मन फिराओ। मन कैसे फिराते? आजकल जो मसीह है ना, वो अपना पाप मान लेते हैं। हाँ हाँ मैंने मैंने पाप किया, I am sorry. ये क्या मन फिराना हुआ? आपने अंगीकार किया है कि आपने पाप किया है, मन नहीं फिराया। हम वहीं पर अपने आप को रोक देते, ओके हो गई प्रार्थना, बन गया मसीह, क्योंकि मैंने कहा एक्सेप्ट कर लिया मैंने पाप किया था। आमीन। मन फिराव का मतलब क्या है कि मैं अगर इधर गलत चीज देख रहा हूं, अबाउट टर्न, मेरा परमेश्वर कहां है? इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, कोई आ जाए इधर, इधर आ, इधर आइए। Praise the Lord, hallelujah. देख रहा है ये? मैं भी देख रहा हूं, ये भी देख रहे हैं, देख रहे हैं? हालेलुया। इधर देखिए, मेरी तरफ देखिए। Praise the Lord. मैं एक पापी मसीह हूं। हालेलुया। ये है परमेश्वर। अब ये मुझे देना चाहते हैं। बोलिए अनिल, मैं आपको कुछ देना चाहता हूं। मेरा नाम बोलिए, अनिल मैं आपको कुछ देना चाहता हूं। अब मुझे लेने के लिए क्या मैं ऐसे करूं? आज का मसीह क्या कर रहा है? परमेश्वर की ओर ऐसे कर रहा है। प्रभु प्रेज़ the Lord. हमको कब मिलेगा पूरा? जब हम पूरी तरह मुड़ेंगे। आज का मसीह सबसे बड़ी गलतफहमी में है कि ओके परमेश्वर, यस परमेश्वर मैं काम करूंगा, यस, ताकि ये संसार भी दिखता रहे और ये भी दिखता रहे, संसार ना छूटे। अरे मेरी नौकरी छूट गई तो क्या करेंगे यार, ये संसार ना छूटे मुझसे, संसार रहे मेरे पास। प्रभु कब मिलेगा? मैं कब इसकी बात को समझूंगा? मैं कब अपने आशीषों को लूंगा? जब मैं पूरी तरीके से सामने जाऊंगा। आमीन। आप समझ ही नहीं रहे, आप परमेश्वर को समझ ही नहीं रहे, क्योंकि आप पूरी तरीके से मुड़ नहीं रहे हैं परमेश्वर की ओर। अधूरे मन से आ रहे हैं प्रभु की ओर, अधूरे मन से कलीसिया में आ रहे हैं, अधूरे मन से Bible पढ़ रहे हैं, अधूरे मन से प्रार्थना कर रहे हैं, संदेह रख रहे हैं, अविश्वास कर रहे हैं। बैठिए भैया। Praise the Lord. मन फिराओ, अबाउट टर्न। मुझे पूरी तरीके से मुड़ना है, मन फिराना है। Praise the Lord.
मन फिराओ, क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट है। मैं आपको चैलेंज करता हूं, जिस दिन आपने मन फिराया उस दिन संसार आपके पीछे आएगा। अगर संसार आपके पीछे नहीं आ रहा है ना, इसका मतलब आप गलत हैं, आपने मन फिराया ही नहीं, आपने मन नहीं फिराया। यहूदा इस्करियोती परमेश्वर का चुना हुआ दास था, चुना हुआ दास था। और Bible बताती है वो अपने जितने भी उसके परमेश्वर यीशु के चेले थे उन सब में बहुत काबिल था, क्लेवर था वो। यीशु मसीह ने पतरस के द्वारा, मती के द्वारा, मरकुस के द्वारा अपना सुसमाचार लिखवाया। Praise the Lord. तो इतिहासकार भी कहते हैं और मैं भी समझता हूं कि यीशु मसीह यहूदा इस्करियोती के द्वारा भी लिखवाना चाहता था। उसके द्वारा भी परमेश्वर यीशु मसीह प्रभु के सुसमाचार को लिखवाना चाहता था, लेकिन उसने संदेह किया, उसने पाप नहीं किया। क्या हुआ? क्या यीशु का राज्य बंद हो गया? क्या उसकी इच्छा पूरी नहीं हुई? उसने पौलुस को चुन लिया, पौलुस को चुन लिया। आप अगर उसकी सेवा नहीं करेंगे तो वो आपके पड़ोसी को चुन लेगा। आप ये मत समझिए कि मेरे अंदर सेवा की भावना है तो मैं ही कर सकता हूं। नहीं, परमेश्वर किसी को भी चुनकर उसके अंदर सेवा की भावना डाल देगा, किसी को भी। मूसा हकलाता था, चल तू इज़राइल को बचाएगा, चल तू इज़राइल को बचाएगा। और जब तक मूसा संदेह करता रहा कुछ नहीं कर पाया। निर्गमन दो और तीन देखिए, मूसा संदेह कर रहा है, ये परमेश्वर है कि नहीं है, मैं जाऊंगा तो क्या बोलूंगा, ऐसा बोलूंगा तो ऐसा होगा, ऐसा कहूंगा तो ऐसा होगा, कुछ काम नहीं कर पा रहा है। जैसे ही मूसा ने विश्वास किया, जैसे ही मूसा ने संदेह करना बंद किया, परमेश्वर के अभिषेक से भर गया। हालेलुया। और Bible कहती है कि तीन बार वो परमेश्वर के सामने चालीस दिन चालीस रात की प्रार्थना करता था, भूखा प्यासा। यीशु मसीह ने सिर्फ एक चालीस दिन चालीस रात की प्रार्थना की, भूखा प्यासा, लेकिन मूसा ने तीन बार की। क्या अपने बल पर की, अपनी शक्ति से की? परमेश्वर की शक्ति से।
भूखा और प्यासा रहना आसान नहीं है, आसान नहीं है। अगर आपके मन में संदेह है, आप कभी भी यीशु को नहीं पा सकते। आप 10 साल 20 साल आते रहिए, आते रहेंगे, बैठते रहेंगे, आपका पड़ोसी बदल जाएगा। आज कोई बैठता है, 2 साल के बाद कोई और दूसरा बैठेगा, क्योंकि तो यहां तो कलीसिया है, यहां तो लोग आएंगे जाएंगे, जो भटकेंगे जाएंगे, वो टिकने वाले बहुत कम हैं। अंत तक जो टिकेगा वही प्रभु को पाएगा। बहुत कम है, कभी भी कोई जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। कोई जाए उसके लिए प्रार्थना करो, कोई आए उसके लिए धन्यवाद दो। बस एक अपना नियम रखो, जो जा रहा है उसके लिए प्रार्थना करो, जो नया आ रहा है उसके लिए प्रार्थना करो और धन्यवाद दो। Praise the Lord. हमें अपना काम करना है ईमानदारी के साथ। हालेलुया। इसलिए मेरे भाई मेरी बहन, वो क्या कहता है कि अगर तू अपने मन में अधर्म संजोए रखता तो पाप न, तो प्रार्थना तेरी सुनी नहीं जाती। अय्यूब ने अपनी आंखों से अधर्म को निकाल दिया था। जोब 31:1।
मैंने अपनी आंखों के साथ वाचा बांधी है, फिर मैं किसी कुंवारी पर कैसे आंखें लगाऊं?
आमीन। अभी आपने वाचा बांधी है, अभी आपने प्रभु भोज लिया, वाचा बांधी है। आमीन। आप जब पवित्रता के, आपने वाचा बांधी है कि मैं कोई पाप नहीं करूंगा, क्योंकि यीशु मसीह ने आपके सारे पापों को माफ कर दिया, मेरे अंदर कोई पाप नहीं आना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि मैं कोई पाप नहीं करूंगा। हेलो, वाचा बांधी आपने? हाँ के ना? Praise the Lord. अय्यूब ने अपनी आंखों के संग वाचा बांधी थी। सुनिए उसकी वाचा कि मैं अपनी आंखों के संग मैंने वाचा बांधी है, मेरी एक पत्नी है, मैं किसी भी औरत को गलत निगाह से क्यों देखूं? हेलो, मेरे यीशु के संग मैंने वाचा बांधी है क्योंकि उसने मुझे पवित्र किया है, अपने लहू से मुझे शुद्ध किया है, मैं क्यों झूठ बोलूं? यीशु मसीह मेरे पापों के लिए मरा और मर के जिंदा हो गया, मैं क्यों धोखा दूं? क्यों? आपने वाचा बांधी है ना, आपके रिश्तों से ज्यादा वाचा, वाचा आप, आप वाचा ज्यादा जरूरी है कि आप, आपका रिश्ता जरूरी है? आमीन। यीशु का मरना, जो मर के जिंदा हुआ, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं लगता क्या? आपकी जिंदगी आपके लिए इंपॉर्टेंट है? आपके रिश्ते आपके लिए इंपॉर्टेंट है? आपका मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट है? आप मसीह नहीं हैं, आप नाटक कर रहे हैं, घर चले जाइए। आप नाटक कर रहे हैं, आप धिक्कार है आपके ऊपर कि नाटक के साथ आप कलीसिया में रहते हैं। धिक्कार है आपके ऊपर कि नाटक के साथ आप धरती पर यहां पर रह रहे हैं और बोल रहे हैं प्रेज द लॉर्ड। लानत है आपके ऊपर। मैंने अपनी आंखों से वाचा बांधी है कि मैं किसी औरत को, आपको पता है दो पाप, उपदेश, पहाड़ी उपदेश अगर आप पढ़ेंगे, कई बातें हैं। अगर कोई इसी किसी को क्षमा ना करे वो नरक नहीं जाएगा। कोई कहेगा एक किलोमीटर चलो मेरे संग, और अगर आप दो किलोमीटर नहीं चलेंगे तो आप नरक नहीं जाएंगे। अगर कोई आपसे पैसा मांगे और आप पैसा नहीं दे रहे हैं तो आप नरक नहीं जाएंगे। कई बातें पहाड़ी उपदेश में लिखी हुई हैं, लेकिन दो बातें हैं जिनकी वजह से एक मसीह नरक जा सकता है। वो क्या है? गुस्सा करना, पांच का बाईस तेईस चौबीस, Matthew five twenty two twenty three twenty four.
परंतु मैं तुमसे यह कहता हूँ कि जो कोई अपने भाई पर क्रोध करेगा और कचहरी में दंड के योग्य होगा, और जो कोई अपने भाई को निकम्मा कहेगा वह महासभा में दंड के योग्य होगा, और जो कोई कहे अरे मूर्ख, वह नरक की आग के दंड के योग्य होगा।
हाँ। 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 आमीन। क्रोध करने वाला नरक जा सकता है। इसीलिए इफिसियों की पत्री चार का छब्बीस में लिखा हुआ है, क्रोध तो करो लेकिन पाप मत करो। शाम होते होते तुम्हारा क्रोध खत्म हो जाना चाहिए, नहीं तो शैतान काम करेगा और आप नरक की आग में जाएंगे। क्रोध। और दूसरा क्या है? फोर्टी, ये सत्ताईस अट्ठाईस, मत्ती का सत्ताईस अट्ठाईस।
तुम सुन चुके हो कि कहा गया था व्यभिचार न करना, परंतु मैं तुमसे यह कहता हूँ कि जो कोई किसी स्त्री पर कुदृष्टि डाले वह अपने मन में उससे व्यभिचार कर चुका।
हाँ। अगर कोई स्त्री को गलत निगाह से देखता है तो आप पाप कर चुके हैं और आपका अंत नरक है। यही अय्यूब ने इसलिए कहा था कि मैं अपनी आंखों के संग वाचा बांधता हूं कि मैं कुछ गलत चीज नहीं देखूंगा, मैं कुछ गलत चीज नहीं सुनूंगा, मैं कुछ गलत चीज नहीं बोलूंगा।
आमीन। और वाचा बांधने के बाद उसने क्या किया कि मैं, मैंने अपनी आंखों के संग वाचा बांधी है, मैं कोई गलत, मैं स्त्री को गलत निगाह से क्यों देखूं? मैंने वाचा बांधी है, मेरे लिए वाचा जरूरी है, मेरे लिए यीशु जरूरी है। Praise the Lord. मेरे भाई मेरी बहन, यीशु जरूरी है हमारे लिए और कुछ भी नहीं है। अगर आपके पास यीशु नहीं है मेरे भाई, कुछ भी नहीं है। आप नहीं जानते नरक की अग्नि, आप नहीं जानते नरक की अग्नि। एक दृष्टांत है लाजर और वो धनी आदमी, याद है आपको? लूका 16, लाजर और धनी व्यक्ति। वो धनी व्यक्ति जब नरक गया, क्योंकि उसमें दो आदमियों का नाम है, इब्राहिम और लाजर। वो सच्ची घटना है। कभी आपने सोचा है जब धनी व्यक्ति नरक में गया और वह इब्राहिम से बात कर रहा है, उसने एक बार भी नहीं कहा कि मुझे नरक से निकाल। कहा उसने? कहा उसने? उसने कहा कि लाजर से बोल कि अपने उंगली में एक बूंद पानी लेकर आ जाए। उसने कहा कि नीचे जाकर मेरे भाइयों को समझाओ कि वो वचन पढ़े, वो जाने कि प्रभु यीशु मसीह को जानो, नहीं तो नरक निश्चित है। उसने खुद नहीं कहा कि मुझे नरक से निकालो। नरक बहुत भयंकर चीज है, आप समझते नहीं। आप किसी को दोष लगाते हुए, आप किसी को धोखा देते हुए, आप व्यभिचार करते हुए, आप समझते हैं कि नरक की अग्नि से बच जाएंगे आप? आप दिखावा करते हुए, शो करते हुए, शो के साथ आप परमेश्वर की सेवा करते हुए आप समझते बच जाएंगे? नहीं बचेंगे, नहीं बचेंगे। अंतिम समय आ रहा है, अंतिम समय आ रहा है, आप नहीं जानते हैं। दूसरा कुरिन्थियन पांच का दस,
क्योंकि अवश्य है कि हम सब का हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए, कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भूल बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हो पाए।
हर आदमी का न्याय होगा। ये मत समझिए कि मैं मसीह हूं तो मेरा न्याय नहीं होगा।
जिसने यीशु को नहीं पाया उसका न्याय तब से होगा जब से वो जिसने जन्म लिया है अपनी मां की कोख से, और जो उसने कार्य किए उसके, उसके उपलक्ष्य में उसके अनुसार काम उसका न्याय होगा जिसने यीशु मसीह को नहीं पाया। और जिसने यीशु मसीह को पा लिया है उसके बाद उसने जो काम किए हैं उसके अनुसार उसका न्याय होगा। तो आप मत समझिए कि मैं चर्च आ रहा हूं मेरा न्याय नहीं होगा। आपका न्याय पहले होगा। आपका पड़ोसी हो सकता है बच जाए क्योंकि वो यीशु मसीह को नहीं जानता और पाप कर रहा है, वो तब भी नादान है। आप यीशु मसीह को जानकर पाप कर रहे हैं, बहुत बुरा न्याय होगा आपका। जो यीशु को जानकर पाप कर रहा है, आप क्या समझते हैं? अंतिम समय में यीशु मसीह पूछेगा, मैं तुम्हें जानता नहीं हूं, कौन हो तुम लोग? आप कहेंगे साहब मैं चर्च आता था, मैं दान दशांश देता था, मैं तो, तो praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord बोलता था। मैं नहीं जानता हूं तुम कौन हो। तुमसे अच्छा तुम्हारा पड़ोसी है जिसने तुमसे ज्यादा घिनौने पाप नहीं किए। मसीह में आने के बाद आपको लगता है कि हमको पाप करने का लाइसेंस मिल गया है। अरे पाप, पाप करेंगे, माफी मांगेंगे, फिर परमेश्वर हमें माफ कर देगा। घुटने टेकेंगे, प्रभु मुझे माफ करो। आप समझते हैं आपको लाइसेंस मिल गया है पाप करने का? नहीं मेरे भाई, आप तलवार पर चल रहे हैं, आप तलवार पर चल रहे हैं। Hallelujah, praise the Lord. व्यवस्था विवरण 28 का 47।
तू जो सब पदार्थ की बहुतायत होने पर भी आनंद और प्रसन्नता के साथ अपने परमेश्वर यहोवा की सेवा नहीं करेगा,
हाँ, तू जो सब प्रकार की बहुतायत होने के बावजूद भी आपको परमेश्वर ने सब प्रकार की बहुतायत से आशीष दिया है, तो भी यदि तू परमेश्वर का धन्यवाद करते हुए सेवा नहीं करेगा तो
इस कारण तुझको भूखा, प्यासा, नंगा और सब पदार्थों से रहित होकर अपने उन शत्रुओं की सेवा करनी पड़ेगी जिन्हें यहोवा तेरे विरुद्ध भेजे।
हाँ बस बस आमीन, तुझे अपने दुश्मनों की सेवा करनी पड़ेगी। परमेश्वर ने जो तुझे दिया है, अगर तू उसका धन्यवाद नहीं देता है, अगर तू संतुष्ट नहीं है और ना ही तू सेवा करता है मन से, तो तुझे नंगा होकर, भूखा होकर अपने शत्रुओं की सेवा करनी पड़ेगी। याद रखिए, आज जो मैं आपको चुनौतियां बता रहा हूं, इसे आप समझिए। परमेश्वर भी आपसे प्यार करता है और मैं भी आपसे प्यार करता हूं, क्योंकि मैं आपका आत्मिक पिता हूं और आपको सच बताना, रास्ते पे लाना मेरा फर्ज है। हालेलुया। मैं समझता हूं प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है, इसलिए अपने मन में कोई संशय मत रखिए। जब भी प्रार्थना करिए ना अपने मन में संशय रखिए, ना विश्वास करिए, क्योंकि आपका संशय रखना, आपका विश्वास करना, आपका चिंता करना, आपका निराशा में जाना, आपका पूरी तरीके से परमेश्वर से प्रेम ना करना, ये अधर्म है। और अगर आप अधर्म को संजोए हुए हैं तो परमेश्वर आपकी प्रार्थना नहीं सुनेगा। इसलिए अगर आपकी प्रार्थना कभी नहीं सुनी जाए तो अपने आप को जांचिए। Praise the Lord. बहुत लंबी प्रार्थना करने की जरूरत नहीं है। आप कहते हो पतरस जब यीशु मसीह पानी पे चलते हुए आ रहे थे और पतरस ने कहा, यीशु मसीह अगर तू ही है तो मैं भी आऊं। यीशु मसीह ने कहा आ जा। और यीशु और पतरस पानी पे चलता हुआ यीशु मसीह के पास जाने लगा। लेकिन जैसे ही उसकी निगाहें हवा पर गईं, उसने हवा को देखा, संसार को देखा, डगमगा गया और डूबने लगा। क्या कहा उसने? मुझे बचा। कोई लंबी तर, लंबी चौड़ी प्रार्थना नहीं की उसने, मुझे बचा, और उसी समय यीशु ने बचा लिया। आपकी प्रार्थनाएं लंबी नहीं होनी चाहिए, आपकी प्रार्थनाएं विश्वास से पूर्ण होनी चाहिए। परमेश्वर आपके साथ है, विश्वास करिए मेरे भाई, संदेह मत करिए। कभी भी प्रार्थना करते समय कभी संदेह मत करिए। जो आप मांग रहे हैं वो प्रभु देने में सक्षम है, वो देगा आपको, और वो देना चाहता है, और वो कहता है मांग मुझसे। इसलिए अपना मन फिराइए, पूरी तरीके से प्रभु के चरणों में आ जाइए। वो आपसे बात करना चाहता है, पूरी तरीके से उसे देखिए, आधा अधूरा मत देखिए, प्रोफाइल में मत देखिए, पूरी तरीके से देखिए, पूरी तरीके से अपने आप को परमेश्वर के चरणों में लेकर आइए। मैं विश्वास करता हूं जब आप पूरी ईमानदारी के से उसको सुनेंगे, उसकी तरफ देखेंगे, उसकी बात को गौर से सुनेंगे, परमेश्वर आपकी बुद्धि खोलेगा और आपको आशीष देगा, आपको समझ देगा कि आप उसको समझ सकें, उसको जान सकें। हम उसको समझ सकते हैं क्या? कौन बुद्धि देगा? वो ही। Praise the Lord, hallelujah. आज का वचन अच्छा लगा? अच्छा लगा? बहुत धीमे बोल रहे हैं आप। हालेलुया। अगर मैंने आपको आप, आपका दिल दुखाया है तो मैं माफी नहीं मांगूंगा।
मैं चाहता हूं आपका दिल दुखे, क्योंकि अगर आपका दिल नहीं दुखेगा तब तक आप समझेंगे नहीं। Praise the Lord, hallelujah. आप खुश हैं, आनंदित हैं? हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आपके पवित्र सामर्थ्य नाम के लिए। परमेश्वर आप महान हैं, महिमा और आदर के योग्य आप हैं। परमेश्वर आपकी कृपा दृष्टि मेरे बच्चों पर बनी रहे, इस कलीसिया पर बनी रहे। जो वचन आपने मेरे द्वारा दिए, वचन इनके जीवन में काम करें। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, धन्यवाद। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन। God bless you. बोले यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। Praise the Lord.